नमस्कार दोस्तों, राम क्लास यादव। दोस्तों, हमारे pratapgarh blogs चैनल में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करते हैं कि एक सफल बकरी पालन करना है तो हम किस नस्ल की बकरी का पालन करें। तो दोस्तों इससे पहले हम यही कहूँगा, अगर आप लोग चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें। आपके मन में कोई सवाल रहता है आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें होता क्या है, अगर आप बकरी पालन करना चाहते हैं, एक सक्सेसफुल बकरी पालन जिससे आपको घाटा ना हो, नुकसान ना हो, प्रॉफिट में रहें, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आप जो है उसी ब-, बकरी के नस्ल की जो है अपने यहाँ पालन करें जो आपके यहाँ पर सूटेबल हो। ऐसा अक्सर देखा जाता है कि हम अच्छी नस्ल की बकरी ला देते हैं, बड़ी जाति की बकरी ला देते हैं, लेकिन होता क्या है कि वो नस्ल की बकरियों का हमारे यहाँ का वातावरण सूट नहीं करता और वो बीमार पड़ जाती हैं, मरने लगती हैं, कितनी मर भी जाती हैं। तो इसके लिए दोस्तों हम यही कहूँगा कि अगर आप लोग बकरी पालन करना चाहते हैं, एक सफल बकरी पालन जिससे आपको घाटा नुकसान कुछ भी देखने को ना मिले और फायदा ही फायदा हो। अक्सर ऐसा देखा जाता है कि बकरी पालन में कोई किसी प्रकार का घाटा नहीं होता, उस पर मुनाफा ही मुनाफा रहता है। अपने को घाटा कहाँ पर देखने को मिलता है? सिर्फ एक ही जगह पे कि हमारी बकरी जो हम लाए हैं वो मरे ना, जीवित रहें। तो इसके लिए दोस्तों आपको यही करना है कि जो भी बकरी लाएं उसको ध्यानपूर्वक और समझबूझ कर लाएं कि वो बकरी हमारे यहाँ पर जो वातावरण है उस वातावरण में वो सूटेबल है या नहीं है। उसके लिए आप एक दो बकरी रख सकते हैं उसे देखने के लिए कि हमारे इस वातावरण में सूटेबल होती है या नहीं होती। अगर उस नस्ल की बकरी आपके वातावरण में सूटेबल होती है, बीमार नहीं पड़ती, मर नहीं जाती, तो आप समझ लीजिए कि वो बकरी आपके यहाँ सूटेबल है। तो आप ऐसे नस्ल का पालन कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। अगर आपके मन में कोई सवाल सुझाव रह जाता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। थैंक दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।